जय श्रीमन नारायण दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है। क्या आप जानते हैं कि सूतक में लड्डू गोपाल की सेवा कैसे करें? साथ ही ये भी कि पीरियड्स में लड्डू गोपाल की सेवा कैसे करनी चाहिए। क्या पीरियड्स के दौरान सेवा करें या फिर ना करें? हिंदू सनातन धर्म में यदि किसी परिवार के सदस्य की मृत्यु हो जाती है तो उस घर में सवा महीने तक आदिकालीन आवश्यकता सम्मिलित हो जाती है। इसका मतलब ये है कि उस परिवार के सदस्य जो हैं वो सवा महीने तक किसी भी मांगलिक क्रिया का पालन नहीं करते हैं, जैसे कि विवाह, इस तरीके का कोई भी कार्य उस परिवार में नहीं होता है। इसके अतिरिक्त उन्हें इस अवधि के दौरान भगवान की पूजा और अर्चना करने की भी अनुमति नहीं होती है। भगवान के मंदिर में दर्शन करने का अधिकार भी उन्हें सवा महीने के बाद ही होता है और जब उनके घर का सूतक समाप्त हो जाता है इसके बाद ही उन्हें भगवान की पूजा, अर्चना और अन्य मांगलिक कार्य में भाग लेने का अधिकार होता है। हालांकि कुछ व्यक्ति अपने घर में लड्डू गोपाल की मूर्ति स्थापित करते हैं। ऐसा माना जाता है कि इनकी सेवा को निरंतर बनाए रखना बहुत ही आवश्यक होता है, लेकिन जब सूतक चल रहा हो तो लड्डू गोपाल की सेवा कैसे की जाए, ये सवाल कई लोगों के मन में आता है। यदि आप भी इस सवाल का उत्तर जानना चाहते हैं तो कृपया करके इस वीडियो के अंत तक बने रहिए। आज इस वीडियो के माध्यम से आपको बताएंगे कि सूतक के दौरान लड्डू गोपाल की सेवा कैसे करें और माहवारी के दौरान भी लड्डू गोपाल की सेवा कैसे करनी चाहिए। इसके अलावा इस विषय से संबंधित और भी महत्वपूर्ण जानकारी आज आपको मिलेगी, तो चलिए इस वीडियो में जानकारी प्राप्त करते हैं। कई लोगों के मन में ये सवाल आता है कि सूतक के दौरान लड्डू गोपाल की सेवा कैसे की जा सकती है, तो आपको बता दें कि सूतक के दौरान आप लड्डू गोपाल की सेवा कर सकते हैं और ये भी कि नहीं भी कर सकते। इसमें ऐसा है कि कुछ लोग लड्डू गोपाल को अपना भाई, दोस्त या फिर बेटा मान करके उनकी सेवा करते हैं, पूजा करते हैं, जबकि कुछ लोग उन्हें प्रभु, ईश्वर, भगवान, परमात्मा मानकर उनकी पूजा करते हैं। ये एक भावनात्मक पहलू की बात है। आप लड्डू गोपाल को कैसे मानते हैं ये आपके ऊपर निर्भर करता है। यदि आप लड्डू गोपाल को अपना बेटा, दोस्त या फिर भाई मानते हैं तो आप सूतक के दौरान भी उनकी सेवा कर सकते हैं। जिस तरीके से हम अपने परिवार के लिए काम करते हैं उसी तरीके से हमें लड्डू गोपाल जी के लिए भी उनके जुड़े हुए जो कार्य हैं वो करने चाहिए, क्योंकि अगर वो आपके भाई हैं या फिर बेटा हैं तो आप उनकी सेवा करेंगे, उनको खाना भी खिलाएंगे। इस प्रकार आप सूतक के समय भी लड्डू गोपाल की सेवा कर सकते हैं। लेकिन यदि आप लड्डू गोपाल को भगवान या फिर प्रभु मान करके उनकी सेवा कर रहे हैं तो सूतक के दौरान आप उनकी सेवा नहीं कर सकते। ऐसे समय में आप अपने पड़ोसी या फिर रिश्तेदार के पास लड्डू गोपाल को भेज सकते हैं, जो आपके लड्डू गोपाल की सेवा कुछ दिनों तक कर सकते हैं। आप जान लेते हैं कि पीरियड्स के दौरान लड्डू गोपाल की सेवा कैसे करें। पीरियड्स के दौरान आप लड्डू गोपाल के मंत्र का जाप करके उनकी पूजा कर सकते हैं। मंत्र जाप के लिए आपको माला का उपयोग नहीं करना चाहिए। अपनी उंगली पर 108 बार लड्डू गोपाल के मंत्र का जाप करें और उनकी सेवा करें। जब भोग लगाने की ज़रूरत पड़े तो बाहर से बिस्कुट, इस तरीके की जो चीज़ें हैं वो मंगवा करके घर के किसी सदस्य के हाथ से लड्डू गोपाल को आप भोग लगवा सकती हैं। इस रूप में आप मासिक धर्म के दौरान भी लड्डू गोपाल की सेवा कर सकती हैं। तो चलिए, जो एक और जो प्रश्न आता है कि घर में क्या आप दो लड्डू गोपाल रख सकते हैं, क्या ये संभव है? तो नहीं, आप एक से अधिक लड्डू गोपाल घर में नहीं रख सकते। एक और प्रश्न आता है कि लड्डू गोपाल की स्थापना किस दिन की जानी चाहिए? तो लड्डू गोपाल की स्थापना आप उनके जन्माष्टमी के दिन कर सकते हैं और इसके अलावा आप किसी भी शुभ मुहूर्त में लड्डू गोपाल की स्थापना अपनी ज़रूरत, अपनी क्षमता के अनुसार कर सकते हैं। ये जानकारी यहीं तक ही। उम्मीद है दी गई जानकारी आपके काम आएगी और आप इसका लाभ उठाएंगे। जो लोग वीडियो देख रहे हैं वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, नोटिफिकेशन बेल को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि यहाँ पर इस तरीके की महत्वपूर्ण जानकारियाँ मिलती रहती हैं। तो चलिए मिलते हैं नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। जय श्रीमन नारायण दोस्तों, जय श्री कृष्ण।